Hello students, good morning. Class seventh Sanskrit eight chapter second lecture. बेटा ये विपरीतार्थक शब्द है, विलोम शब्द है। आपने हिंदी में भी पढ़ा, विपरीत अर्थ बताने वाले शब्द विलोम शब्द कहलाते हैं। तो विलोम शब्द को ही विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। अब जैसे अर्थ, अर्थ का विलोम हुआ बेटा अनर्थ। अग्रज कहते हैं बड़े को, तो अग्रज का विलोम हुआ अनुजा। अमृतम, अमृतम का विलोम हुआ विषम। उपस्थित का विलोम अनुपस्थित। उत्तीर्ण का विलोम बेटा अनुत्तीर्ण। और एकता का विलोम हुआ अनेकता। इच्छा का विलोम अनिच्छा। कनिष्ठा का विलोम वरिष्ठा। कृपणा का विलोम उदारा। कुपुत्रः का विलोम सुपुत्रा। उन्नतः का विलोम अवनता। इसी प्रकार ये उचितम का विलोम अनुचितम। मंद बुद्धि तीव्र बुद्धि। प्रातः का विलोम सुबह होता है, प्रातः मीन्स सुबह का विलोम बेटा सायं। विवेका जिसकी बुद्धि होती है, विवेक का विलोम अविवेक, बुद्धिहीन। बहवा अल्पा, बहवा मीन्स बहुत, अल्प मीन्स थोड़ा। उत्कर्षा अपकर्षा, उद्यमा आलसा। अब बेटा ये आगे विलोम देखिए, चंचल का शांत, जीवनम मरणम, तरलम कठोरम, दयालु निर्दया, देवा दानवा, धर्म अधर्म, न्याय का अन्याय, निरक्षरा साक्षरा, पंडिता मूर्खा, बालका वृद्धा, कुमार्ग सुमार्ग। कुमार्ग बुरे रास्ते जो चलता है उसको क्या कहते हैं? कुमार्ग। सुमार्ग अच्छा रास्ता। क्षयम वृद्धिम, क्षय नष्ट होना और वृद्धि मीन्स बढ़ना। उच्च अधा, शोका हर्षा, शोक मीन्स दुख और उच्च मीन्स ऊंचा, अधा मीन्स नीचे। शोका हर्षा, शोक मीन्स दुख, हर्ष मीन्स खुशी। छाया आतपा पुरा अधुना दूरता समीपता न्यूनतम अधिक। दूर और समीपता मीन्स पास, न्यूनतम का कम और अधिकतम अधिक। बेटा ये आपका ये लेक्चर यहीं तक, अगला लेक्चर आप कल पढ़िएगा। होमवर्क में बेटा आपको ये विलोम शब्द ये टेन तक आपको अपनी नोटबुक में लिखना है और लिखने के साथ साथ आपको लर्न करना है। ये उन्नतः तक आपको अपनी नोटबुक में लिखना है होमवर्क में, और लिखने के साथ साथ आपको लर्न भी करना है। अगला लेक्चर बेटा कल पढ़िएगा। Thank you class.